दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि आप अपने मोबाइल फ़ोन से किसी भी बैंकों का बैलेंस कैसे चेक करें अपने आधार कार्ड नंबर से। अगर दोस्तों आपके पास किसी भी बैंक पर खाता है तो दोस्तों आप घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से बैंकों का बैलेंस पता कर सकते हैं। कैसे चेक करना है, कौन सी वेबसाइट है, सब कुछ इस वीडियो के माध्यम से बताएँगे। तो दोस्तों आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आप अपने मोबाइल फ़ोन में एक एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेंगे। यहाँ पर दिखाते हैं कि कैसे पैसा चेक करते हैं और कैसे आपको एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, वीडियो के लास्ट में बताएँगे। तो दोस्तों सबसे पहले इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। दोस्तों यहाँ पर काफी सर्विस देखने को मिल जाता है, लेकिन दोस्तों पैसा चेक करने के लिए यहाँ पर देख पा रहे हैं ऊपर में ही दोस्तों आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है, जो कि यहाँ पर एईपीएस के ऊपर यहाँ पर क्लिक करना होता है और यहाँ पर तीन ऑप्शन खुलकर आ जाता है, cash withdrawal, balance inquiry, mini statement. दोस्तों पैसा चेक करने के लिए यहाँ पर आपको बैलेंस इंक्वायरी के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं बैंक सेलेक्ट, यहाँ पर देख पा रहे हैं आधार कार्ड नंबर यहाँ पर डालना है, इस बॉक्स पर क्लिक करना है, यहाँ पर कर देना है सबमिट। तो चलिए यहाँ पर फटाफट हम डाल लेते हैं। जैसे मेरे पास बैंक है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और यहाँ पर आधार कार्ड नंबर डालते हैं और यहाँ पर करते हैं सबमिट। और जो आपके खाते में पैसे होंगे यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह से बता दिए जाएंगे, जो कि दोस्तों आप बड़ी आसानी से इस वीडियो के माध्यम से समझ गए होंगे। अगर आप इस तरह से किसी भी बैंकों का बैलेंस पता करना चाहते हैं घर बैठे, तो दोस्तों सबसे पहले इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा अपने मोबाइल फोन में। उसके लिए दोस्तों सबसे पहले वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, इस एप्लीकेशन का लिंक दे दिया गया है। तो दोस्तों सबसे पहले इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके ओपन कर लेंगे। तो सबसे पहले आपको आईडी पासवर्ड मांगता है, तो सबसे पहले आपको आईडी पासवर्ड कैसे बनाना है यहाँ पर आपको बता देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आईडी पासवर्ड बनाने के लिए यहाँ पर देख पा रहे होंगे रजिस्टर्ड नाउ, यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे बिजनेस नेम, बिजनेस नेम के जगह में अपना नाम डाल सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको पैन कार्ड में जो नाम है यहाँ पर डालेंगे, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और यहाँ पर पैन नंबर डाल देंगे। उसके बाद दोस्तों आपको एक डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना होता है, जैसे passport, voter ID, driving licence, Aadhaar card. यहाँ पर जो भी आपके पास अवेलेबल होगा यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख पा रहे होंगे नेक्स्ट, यहाँ पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको पाँच से दस मिनट के अंदर जो मोबाइल नंबर डालेंगे, जो आप ईमेल आईडी देंगे, उस पर आपको आईडी पासवर्ड बनाकर भेज दिया जाता है। तो दोस्तों अगर आप इस तरह से बैंकों का बैलेंस पता करना चाहते हैं या फिर इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना चाहते हैं, यूजर आईडी पासवर्ड बनाना चाहते हैं, तो जाइए और इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए और घर बैठे पैसा चेक कीजिए। तो दोस्तों इस एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड करेंगे और जरूर ट्राई करेंगे। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट करें। दोस्तों अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेंगे। चलिए दोस्तों नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।